जैसे आज बहुत ही पावन पवित्र दिन है, तो भगवान ने बहुत कृपावश होके ये जो गोवर्धन लीला रूपी लीला हमको ये जीव जगत के लिए छोड़ के गए हैं। तो भगवान जब इस धराधाम में आए थे तो गिरिराज जी के साथ और गोप बालकों के साथ, ब्रजजनों के साथ जो लीला किए हैं, तो उसमें से बहुत प्रमुख लीला है जो गोवर्धन धारण लीला। तो अ, समय तो लिमिटेड है, तो इसलिए हम अम, शुरू करेंगे अभी गोवर्धन लीला थोड़ा सा हम डिस्कस करने के लिए। Hare Krishna. Am I audible? Is there an issue? करने से पहले हम अ, अभी अ, एक श्लोक में हम प्रणाम मंत्र गाएंगे जो अ, ब्रजजनों ने जब अ, ये जो जो लीला चल रहा था तो उन्होंने कैसे क्या मंत्र से उनको प्रणाम किया है। तो ऐसा ही एक जो मंत्र है, तो मैं पहले ये तो श्लोक में डिस्कशन में आएंगे, तो मैं शुरू करने से पहले ही वो मंत्र कह लेता हूँ, तो आप अगर सभी उसको रेफर भी कर सकते हैं। श्रीमद् भागवतम टेंथ कैंटो, दसवां जो स्कंद है उसका चौबीसवां अध्याय है, चौबीसवां अध्याय का थर्टी सिक्स श्लोक है, ten point twenty four point thirty six. तो ऐसे ही वो गिरिराज जी को जो ब्रजजन है तो उससे कैसे उनको प्रणाम किए हैं, तो क्या मंत्र बोल के प्रणाम किए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट आज के दिन के लिए वो मंत्र है। तो मैं वो प्रणाम मंत्र गा रहा हूँ, आप अगर आप चाहें तो उनको गूगल में भी साइड बाय साइड उनको ये कर सकते हैं, ten point twenty four point thirty six. तस्मै नमो व्रजजने सह चक्र आत्मना आत्मने अह पश्यत् शैल असौ रूपी न अनुग्रहं व्यधात्। फिर से मंत्र का उच्चारण, तस्मै नमो व्रजजने सह चक्र आत्मना आत्मने अह पश्यत् शैलो असौ रूपी अनुग्रह व्यधात्। तो ब्रजवासी कैसे वो प्रणाम किए, तो क्या क्या बोल के प्रणाम करते हैं कि भगवान श्री कृष्ण और अन्य जो ब्रजजन थे मिलके भगवान को प्रणाम क- जो गिरिराज जी को प्रणाम कर कर रहे हैं। अ, गिरिराज प्रक- क्योंकि गिरिराज स्वयं प्रकटित होके हमको कृपा किए हैं। दे, देखो ये जो गिरिराज हैं पश्यत, जो हमको ये हम हमारे ऊपर कृपा करने के लिए यहाँ प्रकटित हुए हैं, तो कृष्ण भी वहां पर उनको प्रणाम कर रहे हैं। तो ब्रजजन के साथ मिलके जो कृष्ण भी उनको यही श्लोक बोल के उनको प्रणाम कर रहे हैं। तस्मै नमः व्रजजनै सह चक्र आत्मनात्मने अह पश्यत् शैल स्वरूपी अनुग्रह व्यदात।
तो ये हो गया, हम प्रणाम कर लिए अभी, फिर हम चलेंगे गोवर्धन लीला की ओर, तो बहुत ही कम समय में। तो <clears throat> तो गोवर्धन जी जो हैं, जो गिरिराज हैं, तो कैसे वो प्रकट होते हैं इस धराधाम में, तो उनका आगमन से पहले का बात हम डिस्कशन करेंगे। तो जैसे ही भगवान श्री कृष्ण जो थे अपने जो गोलोक वृंदावन में, तो जब वो ब्रज लीला करने के लिए प्रस्तुत हो रहे हैं तो तो खाली आएंगे नहीं, तो अकेले तो आएंगे नहीं, तो बोले श्रीमती राधा रानी को बोल रहे हैं कि चलिए अभी अब, अब थोड़ा ब्रज लीला करेंगे, तो वहां पे आपको भी जाना है, मैं भी जा रहा हूँ, तो वहां पे ब्रज लीला होगा, तो वहां पे हम सब मिलके कुछ कुछ देर तक वहां पे लीला चलेगा, हमारा आध्यात्मिक लीला है। तो राधा रानी बोलती है नहीं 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 नहीं, ऐसे तो हम नहीं जाएंगे। हरे कृष्ण सर, दंडवत प्रणाम।
करिए।
तो राधा रानी बोलती है कि नहीं, हम तो अकेले नहीं जाएंगे, हम वहां पर तो गिरिराज जी नहीं है, जमुना जी नहीं है, तो ये सब अगर आप पहले वहां पे जाएंगे तो फिर हम वहां पे जाएंगे। तो ठीक है, तो भगवान बोलते हैं ठीक है, तो पहले गिरिराज जी को वहां पे प्रकट कराते हैं, फिर जमुना जी को प्रकट कराते हैं, तब जाके राधा रानी मानती है ठीक है हम वहां पे ब्रजलीला करने के लिए आएंगे। तो फिर वो ऐसे ही क्रम में तो गोवर्धन जी को भगवान वहां पे उनके आने से पहले ही वहां पे प्रकट कराते हैं। तो और एक ये तो एक वो ये हो गया। फिर दूसरा जो है, तो सत्ययुग में क्या हुआ था, जो पुलस्त्य ऋषि थे तो वो तपस्या करना चाहते थे। तपस्या करने के लिए उनको एक बहुत ही अच्छा मतलब जो पर्वत है जिसमें गुफाएं होंगी, जो फल फूल के वृक्ष होंगे, जो परिवेश एकदम शांतिमय होगा, वातावरण सही होगा, तो वहां पे वो बैठ के तपस्या करने के लिए एकांत में वो अपना ऐसा सोचे। तो वो क्या किए, तो जो पर्वतों के जो पिता हैं, तो ऐसा माना गया है द्रोणाचार्य, द्रोणाचार्य जो है वो पर्वतों के पिता हैं, तो वो उनके पास गए कि मुझे एक ऐसा ही एक पर्वत दीजिए जिसमें मैं जो गुफाएं होंगी, ऐसा जो उनका जो भी ये था, मनोविश था कि ऐसा ही मैं पर्वत है तो उनमें बैठ के मैं अपना जो भजन भक्ति है, जो तपस्या है वो करना चाहता हूँ। तो उनके एक जो द्रोणाचार्य का एक जो पुत्र थे वो थे हरिदास वर्य। तो वो जो हरिदास वर्य हैं तो ये गिरिराज जी हैं, मतलब जैसे वो पर्वतों के राजा हैं तो उनके पुत्र हैं हरिदास वर्य, तो वही गोवर्धन है। तो उनको फिर वो जो पुलस्त्य ऋषि थे तो उनको द्रोणाचार्य जो है जो इनको देना नहीं चाहते थे, लेकिन जो पुलस्त्य ऋषि थे तो उनको वही मतलब वही गोवर्धन को देखे तो उनको बोले कि नहीं मैं मैं तो यही पर्वत मुझे चाहिए तपस्या करने के लिए। फिर वो बोले कि अच्छा अ, मतलब वो देना नहीं चाहते लेकिन ऋषि हैं तो अ, उनको तो संतुष्ट करना पड़ेगा, द्वार पर आए हैं, तो ठीक है फिर उनको दे दिए। लेकिन ये जो गोवर्धन जी है तो उनको एक शर्त रखे कि ठीक है मैं तो आपके साथ जाने के लिए राजी हूँ, लेकिन मेरा एक शर्त है। बोले कि क्या शर्त है? कि अगर आप मुझे जहाँ पे ले जाना चाहते हैं, अगर बीच पूरा पूरा ले जाके वहां पे रख दीजिए, अगर बीच में आप कहीं पे रोक रख दिए मुझे तो फिर मैं और नहीं उठूंगा, फिर फिर आप मुझे नहीं जा सकते, मैं वहीं पे रहूंगा। तो ठीक है, वो तो पुलस्त्य ऋषि थे तो वो बोले कि ठीक है मैं तो लेके चला जाऊंगा, वो बीच में रखूंगा क्यों। फिर वो लेके चल दिए। तो जा रहे थे जा रहे थे जा रहे थे, जैसे ही ब्रज के ऊपर से वो जा रहे थे लेके, तो अ, जो गिरिराज जी थे तो उनको तो वहीं पे रुकने का, वहीं पे रहने का, ब्रज में वास करने का उनका मन हुआ। फिर वो लीला ऐसा हुआ कि जो पुलस्त्य ऋषि थे उनको नेचर कल आया। फिर वो बोले कि वो अ, अभी भी बहुत जो डिस्टेंस बाकी है, तो बोले कि इनको यहीं पे रख देता हूँ, फिर जाके अपना जो नित्य कर्म है वो करके फिर से उठा के वहां पे चल जाऊंगा मेरा पे जहाँ पे जाना है। फिर वहां पे रख के जो फिर गए, फिर जो वापस आए तो फिर से उठा उठा रहे हैं गिरिराज जी को, तो वो फिर से नहीं उठे। तो बोले अरे आप चलिए मेरे साथ, आप बात हुआ था मेरे, मैं लेके जाऊंगा। तो बोले आपको भूल रहे, मेरा शर्त आप भूल गए कि क्या, कि आप मुझे जहाँ पे रखेंगे तो मैं और वहां से फिर नहीं जाऊंगा। फिर उनको वो पुले ऋषि थे ना, तो उनको पता चल गया कि ये ब्रज में रहना चाहते, तो उनको फिर अभिशाप दे दिए। मतलब जैसे अभिशाप है वो भी वरदान ही है ऋषियों का, तो ऋषि मुनियों का जो भक्त हैं, कि आप सरसों के भांति आप अ, मतलब नीचे जाएंगे, तब मतलब दब जाएंगे due by due course of time. तो ऐसा उनको अ, मतलब उनका अभिशाप नहीं बोल सकते, ऐसा उनको वो दे दिए। फिर ठीक है, तो ब्रज में ही रहे। तो ये हो गया, तो ब्रज में कैसे रहे, तो ये जो प्राकट्य का जो है ब्रज में प्रकट होने का दो तरह से हम ये इसके माध्यम से जो हमने सुना था वो आपने प्रस्तुत किया है। फिर देखिए वो जो गिरिराज जी तो वो कौन है, तो जो है तो उनको भगवान के भक्त हैं, हरिदास वर्य जो है भगवान के भक्त हैं, लेकिन वो गिरिराज जी जो वो भगवान का स्वरूप ही है। तो ये मतलब दोनों तरफ से उनको पूजा जाता है, वो भगवान का स्वरूप है, भगवान का प्रकाश है, और, और वो भगवान के भक्त भी हैं।
तो इसी इसी क्रम में चल के हमको उनको ऐसे आ, मतलब ध्यान में ऐसा रहना चाहिए, गिरिराज जी जो हैं वो भगवान के ही रूप हैं, भगवान का स्वरूप हैं और भगवान के भक्त भी हैं। तो भगवान जो है भक्त वत्सल हैं। तो जो गिरिराज जी का जो पूजा होता है, तो जैसा बोला है कि मेरे मेरे पूजा से मेरे भक्त का पूजा बड़ा बड़ा करके करो, ऐसा वो बोले थे। तो इसलिए उनका गिरिराज जी का जो है हम सभी वंदना करते हैं, सभी पूजा करते हैं, उनका जो विधि है वो करते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि अ, सब आप जानते हैं कि भगवान ने जो सात दिन तक गोवर्धन को धारण किया था, ये किया था। तो ये जो लीला है ये गिरिराज जी का जो पूजा है तो वो कैसे शुरू होता है? चौबीसवें अध्याय में, दसम स्कंद का चौबीसवें अध्याय में तो अ, भगवान यहाँ जो सुखदेव गोस्वामी जो बता रहे हैं, तो उसमें वो बता रहे हैं, सूत गोस्वामी बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं कि ब्रज में जो क्या हुआ था, जब भगवान जब थे धराधाम में, तो ब्रज में थे, तो वहां पे क्या हुआ था, जो हर साल वो लोग देवता आदि को पूजा करते हैं, तो इंद्रदेव को भी पूजा करते थे जो बारिश के लिए। तो भगवान जो इंद्रदेव है प्रसन्न होंगे तो बारिश देंगे, तो बारिश से जो है पृथ्वी जो है सस्य श्यामला होगी, तो वहां से हम सस्य की जो है ये जो है हम उपार्जन करेंगे, फिर उससे हम अपना जो जीवन निर्वाह करेंगे। तो ठीक है, तो लेकिन जैसे भगवान एक दिन क्या हुआ, जो इंद्रदेव का जो पूजा होता है वही तिथि आ गया, तो फिर सब बैठ के उसके आयोजन करने लगे सभी जगह उनका जो है वो जैसे हम कोई फेस्टिवल करते हैं तो उससे पहले हम मीटिंग करते हैं, कौन कौन क्या सेवा करेगा, कैसे कैसे सेवा होगा, क्या प्रसाद बनेगा, क्या ऐसे सब वो बैठ के वो चर्चा कर रहे थे। तो अभी कृष्ण वहां से आए तो देखे कि, कि बहुत बड़ी सभा बैठी है ब्रज में। तो उनके राजा तो है नंद राजा, नंद महाराज है उनका मतलब वो अध्यक्षता कर रहे थे। तो फिर नंद महाराज के गोद में जाके बैठ गए, तो बोले कि यहाँ पे क्या हो रहा है? तो बोले कि हम अभी इंद्रदेव का पूजा हुआ तो उसके लिए प्रस्तुति करना है, तो हम लोग ये सब आलोचना कर रहे हैं। तो बोले अरे इंद्रदेव को क्यों आप पूजा करना चाहते हो? तो क्योंकि वो वर्षा देते हैं, वर्षा से हमको भूमि से सस्य श्यामला होती है, हम हमको जो है सस्य उत्पन्न होता है, तो सस्य से हमको जीवन निर्वाह करते हैं। तो नहीं नहीं वो तो फिर ये तो बहुत विस्तार से है, मैं तो जितना जानता हूँ उतना ही बोलूंगा कि तो ठीक है, तो आ, लेकिन ये जो इंद्र जो कर रहे हैं इन, तो इनका तो ये काम है, इसका तो कोई इंद्र जो है जो कोई फेवर नहीं कर रहे हैं, तो इनका ये काम है। तो इनका जो भगवान से उनको जो शक्ति मिलती है, उनको जो कार्य दिया गया है उसे उसे करते हैं। अच्छा आप लोग यज्ञ करते हो, उनको सभी चढ़ावा चढ़ाते हो, लेकिन ये समंदर में है, समंदर में भी तो बारिश होता है, तो वो क्या यज्ञ करते हैं क्या? वो तो कुछ नहीं करते। तो उनका तो काम है बारिश करना, इसलिए वो ये बारिश करेंगे, उनको कोई अलग से ये करने का जरूरत नहीं है। फिर वो उनको अ, बहुत सारे श्लोकों में कर्म का सिद्धांत बताते हैं, आप कर्म करिए, जैसा गीता में बताएं ऐसा ही उन ब्रजवासियों को छोटे से सात साल के, वो तभी जो लीला हो रही थी तब जो ठाकुर जी थे तो सात साल के हो गए थे। तो सात साल का बालक जो है वो बता रहे हैं, तो सारे ब्रजवासी सुन रहे हैं। तो वो कर्म के बारे में बहुत सारे श्लोकों में वो कर्म के विधि के बारे में, जैसे आपको कर्म करिए तो कर्म का फल जो है उसके स्वरूप आपको जो है आपको ये प्राप्त होगा, आप अगर कर्म नहीं करेंगे तो क्या, ये सब जो जैसे गीता में बोले हैं कर्म षटक में, ऐसा ही लाइंस उनको भी कितने बहुत सारे श्लोकों में समझा रहे हैं। फिर वो के लिए आप उनकी पूजा क्यों करते हो, आप तो गिरिराज की पूजा करना चाहिए क्योंकि उनसे ही आप सबको प्राप्त होता है। आपका जो गोधन है वो वहीं पे जाके अ, जो घास है जो ये है उनको अ, खाते हैं तो दूध देते हैं। आपका तो जो मेन बिजनेस है वो अ, जो है आप दूध दही माखन ये सब उनसे ही प्राप्त होता है, गोधन से प्राप्त है। गोधन तो वहीं पे गिरिराज ही उनको पुष्ट कर रहे हैं। तो ऐसा उनको समझा दी कि आपको अगर पूजा करना है तो आप गिरिराज जी की पूजा करिए, उनसे ही आपको सब प्राप्त होता है, उन पूजा करिए। अच्छा, आप जो इंद्रदेव को जो भोग लगाते हैं वो क्या खाते हैं आके, आपने देखा है इंद्रदेव को? बोले नहीं नहीं, चलिए मैं आप गिरिराज जी को अगर भोग लगाएंगे तो वो तो अ, सादर ग्रहण करते हैं, वो तो उनको ग्रहण करेंगे उसको, अ, आप देख सकते हैं उनको। तो लगा ऐसा है क्या? तो छोटे से जो सात साल के ठाकुर जी थे तो उनके बाद जो है सारे ब्रजवासी मान गए। तो ऐसे ही नहीं माने उनको, वो मतलब ये, ये नहीं किए, उपेक्षा नहीं किए कि अरे नहीं ये तो छोटा बालक है, ये क्या बोलेगा, इसका बात हम नहीं मानेंगे। नहीं नहीं, वो पहले वो देखिए उन जो गोवर्धन लीला है वो सात साल के हो चुके थे, तो उनका कितना जो है अ, उसके पहले लीलाएं हो चुका था, इसलिए उन जो ब्रजवासी थे उनको भगवान कृष्ण के ऊपर अटूट भरोसा हो चुका था, वो भरोसा जीत चुके थे। उससे पहले क्या हुआ था, पूतना छह दिन में आया था, सकट भंजन लीला, तृणावर्त, उत्खल बंधन, अ, जामड़ा अर्जुन उद्धार, ये सब ब्रजवासियों के आंखों के सामने, वत्सासुर, बकासुर, अघासुर, फिर ब्रह्मा विमोहन लीला भी वो हो चुका था, वो तो तीन साल में ही हो गया था। फिर धेनुकासुर, फिर कालिय, फिर प्रलंबासुर, अग्निदैत्य, ये सब सात साल से पहले ये सब लीलाएं हो चुके थे। तो बाकी था जो गोवर्धन लीला के बारे में, फिर वो मतलब अभी इस टाइम आए, तो इसलिए ब्रजवासी जो थे उनका अटूट भरोसा भगवान कृष्ण के ऊपर छोटे से जो सात साल के कान्हा के ऊपर भी हो चुका था। तो बोले कि हम गोवर्धन की पूजा करेंगे। तो अरे अच्छा, तो गोवर्धन की पूजा करेंगे तो उनका विधि तो हमको पता नहीं है, तुम बताओ कैसे तुम्हारे ठाकुर जी का कैसे पूजा होता है। फिर वो विधि बताते हैं कि ऐसा करना है, ऐसा करना है, ऐसे ऐसे करना है। तो पूजा की विधि जो है वो थर्टी वन से अ, दसम स्कंद के चौबीसवें अध्याय का थर्टी वन से थर्टी एट तक वो भगवान बताते हैं कि कैसे क्या करना है, कैसे यज्ञ करना है, कैसे कैसे प्रसाद अ, रेडी करना है, क्या क्या कहाँ पे लेके जाना है, कैसे उनकी स्तुति करना है, ये सब पूजा की जो विधियां हैं। तो ये तो ब्रजवासी तो नहीं जानते, तो पहले तो वो किए नहीं, तो कृष्ण बता रहे हैं, पहले ही वो इनिशिएट कर रहे हैं कि कैसे करना है। तो वो बता रहे हैं, जैसे जैसे वो बताए फिर ब्रजवासी ने ऐसे ही सारे जो द्रव्य हैं उसको प्रस्तुत किए। तो प्रस्तुत करके।
फिर जो है वो भगवान गिरिराज जी के सामने लेते हैं और फिर लेकर उनका फिर जो यज्ञ है, आहुति है, जो जैसे ही भगवान बताएं तो ऐसे ही वो सब करते हैं। तो जैसे ही वो करते हैं तो भगवान क्या करते हैं, गिरिराज में वो समा जाते हैं। फिर क्या करते हैं, वो सारे जो वस्तुएं जो भोग का जो प्रस्तुति उन्होंने किए हैं ब्रजवासियों ने, तो सारे को वो खुद ले लेते हैं, वो खा लेते हैं पूरा पूरा। और जो उनका स्वरूप है जो प्रकट होता है, जैसे जो मुखारविंद है, भगवान की आंखें हैं, गिरिराज की आंखें हैं, मुखारविंद है, इनका सब है, नासा है, सब वो ब्रजवासी जो है वो दर्शन कर रहे हैं। फिर कोई के ब्रजवासी एक दूसरे से बता रहे हैं, अरे ये तो हमारे देखो ये जो गिरिराज जी है, गोवर्धन है, ये तो हमारे कान्हा का जैसा दिख रहा है। जो इसका आंख देखो कान्हा का आंख देखो, इसका नाक देखो कान्हा का आंख देखो, ऐसा मतलब ऐसा ही पूरा मतलब सिमिलर वो दर्शन कर रहे हैं। तो वही भगवान जो है वो गिरिराज जी के रूप में वो सारे जो है वो चढ़ावा जो है वो वो ले लेते हैं। फिर बोलते हैं कि और लाइए, फिर और जो है पूरा जूस का जो है जैसे तालाब जैसा वो पूरा बना है। फिर ये जो सस्य है, जो अन्नकूट महोत्सव जो बोलते हैं, वो जो पूजा की जो विधि भगवान वहां पे बताए हैं, जो अन्नकूट महोत्सव उसको बोलते हैं, तो अन्न का पूरा पहाड़ उनके पास लगे, वो तो गिरिराज है, वो तो पर्वत रूप में है। तो उनके लिए ये जो चढ़ावा जो हम प्रस्तुत करेंगे, जो ब्रजवासी जो प्रस्तुत करते थे, तो उनको वो सारे को ग्रहण कर लेते। तो उनको कितना पहाड़ जो है उनके पास कितना भोग लगाना पड़ेगा जाके फिर वो कंप्लीट होगा। मतलब आ, उनके पास रखेंगे तो कुछ तो दिखेगा, जैसे कोई हम सरसों का एक दाना रखेंगे तो उनको जो भोग ले रहा है तो उनको कैसा लगेगा। तो इसलिए बहुत बड़ा आयोजन होता है। तो अन्नकूट महोत्सव उसको बोलते हैं, जो आज भी हमारे वैष्णव समाज में उसको अन्नकूट महोत्सव बोलते हैं। तो सारे जो हमारे इस्कॉन के जो केंद्र हैं उसमें आज वो बहुत ही बड़े उत्साह से, उल्लास से, बड़ा आयोजन से वहाँ होगा। इस्कॉन हमारा जो भुवनेश्वर का अटला करके जो फार्म है वहाँ पे बहुत बड़ा आकार से वो पूजा होता है। अन्न का एक पूरा पहाड़ जैसा बनाते हैं, फिर आगे उनके बहुत सारे व्यंजन, हजारों व्यंजन उनके सामने रखे जाते हैं और उनको जैसे उनको गिरिराज जी को ऑफरिंग करते हैं। तो अन्नकूट महोत्सव बोलते हैं। जैसा भगवान ने जो विधि बताया उसी विधि के अनुसार ये जो उत्सव है गिरिराज जी का पूजा जो विधि बताया उनके हिसाब से वो किया जाता है। फिर आ, वो तो पूजा सब किए तो ऐसा ऐसा बोल के सारे जो जो पूजा विधि भगवान जो बता रहे हैं तो वैसे ही किया रहे। तो उसमें क्या कर रहे हैं, जो जो गाय थे उनको सब जो सारे जो आ, उनको भी संतुष्ट करना है ना, भगवान जो है गो ब्राह्मण हिताय च, तो होम सब सारे किए। तो ब्राह्मण जो थे वो स्वस्ति वाचन किए, स्वस्ति न इंद्रो स्वस्ति न जो भी हम सुनते हैं हम, जो स्वस्ति वाचन है बहुत पुण्य फलदायी होता है। तो जो ब्राह्मण थे वो स्वस्ति वाचन किए, तो जो भी वो प्रस्तुत किए थे इंद्र भगवान इंद्र के पूजा के लिए, वो सारे वो इधर लाके गिरिराज को प्रदान किए। जो गाय थे उनको सारे जो घास थे, जो अच्छे अच्छे फ्रेश घास थे, तो उनको खा, खाने को दिया गया, अच्छे अच्छे व्यंजन उनको दिया गया, जो फिर गाय को संतुष्ट किया गया। तो जो गोप गोपी जो वहां पर गए थे पूजा करने के लिए, तो अच्छे अच्छे वस्त्र सब पहन के गए थे। और जो ब्राह्मण थे उनको जो वहां पे जो सम्मिलित हुए थे, तो सारे आशीर्वाद कर रहे थे, मतलब पूरा जो वातावरण था वो आध्यात्मिक अलौकिक परिवेश वहां पे हो गया था। तो ऐसे ही करके तो वो क्या किए, मतलब पूजा तो किए, होम किए, उनको सारे ऑफरिंग किए, फिर गोवर्धन जी का वो परिक्रमा किए। गोधनानी परिष्कृत्य गिरिं चुक्रः प्रदक्षिणम, मतलब सब जो है गोवर्धन जी के वो परिक्रमा प्रदक्षिण किए, परिक्रमा लगाए, तो भगवान भी उसमें शामिल थे। तो इसलिए आज के जो हम परिक्रमा इधर लगाते हैं, गो, गोवर्धन जी को जाते हैं तो गिरिराज को जाते हैं तो परिक्रमा लगाते हैं, तो ये परिक्रमा करने का जो विधि है वो भगवान खुद जो किए थे वहीं से वो शुरू किए थे, इसलिए हम लोग भी गिरिराज जी का जो है अभी परिक्रमा, लेकिन अभी का परिक्रमा उनका परिक्रमा जो है वो बहुत ही अलग है। तो उनका जो जो गिरिराज जी का जो स्वरूप था तो वो बहुत ही बड़ा विस्तार रूप से था, सौ किलोमीटर के करीब, इससे भी ज्यादा हो सकता है, लेकिन अभी जो है बाईस किलोमीटर का है, तो उसको हम कर लेते हैं जो ये है। लेकिन जो गिरिराज का जो परिक्रमा है तो वहीं से भगवान ही ये जो विधि है उनको वो शुरू किए हैं। तो तो भगवान जो है वो उनका जो विश्वास, जो ब्रजवासी है उनका मन में विश्वास लाने के लिए तो गोवर्धन का रूप में वो प्रकट हो गए, और फिर वो सारे जो नैवेद्य थे उनको वो ले लिए। फिर सारे जो मैं जो बोला था पहले ही बोल दिया था, जो थर्टी सिक्स जो है तो ten point twenty four point thirty, तो उसमें वो सारे कृष्ण भी वहां पे शामिल हो गए। वहां पे फिर वहां पे जाके भगवान जो गिरिराज जी को सब प्रणाम किए, जो सारे ब्रजवासी मिलके, ऐसे ही करके फिर वो आ, सारे जो गायों को लेकर फिर वहां पे प्रणाम किए, फिर चले आए। फिर अब ब्रज को रिटर्न कर गए थे, अपने अपने घर में चले गए। फिर क्या होता है, जो इंद्र जो थे तो ये जो आ, उनको जो आहुति होता है, जो यज्ञ में उनको जो अर्पण होता है वो नहीं हुआ, तो उनको भी ये पता चल गया कि ये कुछ तो प्रॉब्लम है, कि यहाँ पे कुछ मुझको जो ऑफरिंग होता है, जो चढ़ावा होता है, जो मुझको अर्पण करते हैं, कुछ भी नहीं किए। तो ऐसा उनको जैसे पता चल गया, तो फिर वो उनके जो अनुचर थे तो उनको बताया कि क्या हो रहा है, वो लोग क्यों आज तो अब मेरा तो पूजा का समय है जो है अभी हो गया है, तो ब्रजवासी क्यों ऐसा पूजा तो क्या उनमें देरी क्या हो रहा है, क्यों पूजा नहीं किए। तो फिर उनके अनुचर जाके बताते हैं, नहीं नहीं वो लोग तो ये अब अब की बार पूजा नहीं करेंगे। क्यों क्यों नहीं करेंगे कि वो एक छोटा सा बालक है, कृष्ण नाम का एक बालक है, तो वो उनको सभी जो ब्रजवासी हैं तो उनको बालक के बातों में आकर वो आपकी पूजा के अलावा छोड़ के फिर वो एक पर्वत को पूजा कर रहे हैं, जो गोवर्धन पर्वत वो ब्रज में है तो उसको पूजा कर रहे हैं। तो बोले कि अरे ऐसा कैसे होता है, ये असंभव है। नहीं नहीं ऐसा ही हुआ है। बोले छोटे से बालक के अ, अ, कहावे में ये सारे जो है अ, जो वृद्ध है, जो वर- वरिष्ठ है, वो लोग भी आ गए, तो वो सब मेरे पूजा छोड़ के वो एक मिट्टी का ढेर है जो पर्वत है उनका पूजा कर रहे हैं वो लोग। तो बोले हाँ हाँ। तो फिर उनको जो इंद्र जो थे वो बहुत ही गर्वान्वित हो गए थे। तो उन, ये जो है भगवान के जो सार बोल रहे थे कि जो भग- भगवान ये जो एक ही लीला करते हैं तो उसमें चार पांच जो है उद्देश्य उनका वो पूरा कर लेते हैं। तो ऐसे जो प्र- गिरिराज जी का जो पूजा हुआ उसमें जो इंद्र जो क्रोधित हुए उसमें क्या है उनके पास जो शक्तियां थी तो फिर वो ब्रज के ऊपर वो बिना कुछ समझे ही मतलब अपने गर्व से वो बहुत ही अ, मतलब उनका जो बुद्धि है जो स्मरण शक्ति है वो चला जाता है। तो फिर वो उसी प्रकार से वो प्रभावित हो गए और फिर ब्रज को जो है अपने जो अनुचर थे तो उनको बोल रहे हैं कि आप वहां पे ब्रज में प्रलय लाइए, उनको सब है अ, इस ऐसा जो अ, मेरा क्रोध का शिकार अभी ब्रज होगा तो वहां पे देखेंगे कि वो भगवान इंद्र अगर प्रसन्न नहीं है तो उनको क्या नतीजा भोगना पड़ रहा है। तो ऐसा करके वो अपना जो अ, संवर्धक जो है प्रलय में जो बारिश होता है, जो बारिश जो होता है हम लोग देखते हैं ना ये हंड्रेड मिलीमीटर, हंड्रेड फिफ्टी मिलीमीटर ऐसा हो गया, बहुत ज्यादा हो गया इसलिए बहुत पानी बढ़ गया। तो उनका जो मिलीमीटर वो मेजरमेंट में नहीं है, वो तो पिलर जैसा जो है, जैसे बहुत बड़ा एक पाइप से जो अ, पानी जो डालते हैं बहुत बड़ा पाइप से, ऐसे ही आ, धार का जो धार है हम के बहुत छोटे छोटे धार हमको मिलता है जो बारिश होता है। तो उनका जो बारिश का जो ये था वो बहुत ही मोटा था, तो उसी आकार से वो बारिश हो रहा था उनका जो प्रलय में समय जो अ, बारिश होता है। और अ, जो आंधी तूफान है, जो पवन का जो गति है, हम लोग जो ये देख रहे हैं उससे कहीं करोड़ गुना ज्यादा वो तूफान का जो शक्ति है, जो गति है। और वो जो मु- मूसलाधार जो वर्षा है, संवर्तक जो है, जो प्रलय के समय होता है, जो वो अगर होगा तो प्रलय ही होगा, कोई जीव जंतु, कोई पेड़ पौधा, कोई नहीं, जीव कोई नहीं बचेगा अगर वो बारिश होगा तो। तो ऐसे ही वो संवर्धक जो है उनको वो बोलते हैं कि जाओ ब्र- ब्रज में उसको पूरा मतलब नष्ट कर दो। जैसे नष्ट मतलब जो जो ब्रजवासी है, अगर वर्ष बारिश होगा, अगर आंधी तूफान होगा, प्रलय हो जहां पर होगा वो क्या होगा, कोई भी जीव जंतु नहीं बचेगा। तो बोले ब्रज को पूरा नष्ट कर दो। तो ऐसा बोल के वो ऐसा ही शुरू कर दिए वहां पे। जैसे ही वो खत्म हो घर से गए, फिर उसके बाद तुरंत ही ये सब शुरू हो गया है।
अभी आठ एक हो गया है तो अ, थोड़ा सा टाइम लग सकता है, if will cooperate. सबको मैं यही निवेदन है कि अगर टाइम थोड़ा हो गया तो ये कंप्लीट हम जल्दी से करेंगे। हरे कृष्णा। तो उसके बाद क्या हुआ, फिर ये जो गोवर्धन धारण का जो लीला है वो पच्चीसवें अध्याय में इसका वर्णन आता है। तो चौबीस में तो पूजा सब कर लिए, इंद्र का पूजा नहीं किए, गिरिराज का पूजा अच्छे से कर लिए। फिर पच्चीस में गोवर्धन धारण लीला जो है वो प्रारंभ होता है। फिर वहां से क्या होता है, जो बारिश करते हैं तो प्रलय आता है वहां पे। फिर सारे जो है जैसे ही आना शुरू होता है तो सारे जो ब्रजवासी है वो उनको समझ में आ जाता है कि देखिए हमने ये पूजा नहीं किया, ये कृष्ण का बात मान के हमने उनका जो पूजा है उनको भी पूजा कर लेते, गिरिराज की भी कर लेते, ऐसा सब बहुत सारे सजेशंस वहां पे आने लगे। तो बोले नहीं, फिर सब जाके बोला अरे तुमने बताया कि ये पूजा बंद करने के लिए, देखो क्या हुआ अभी, अब क्या होगा, अभी कोई नहीं बचेगा अभी इंद्र का प्रकोप से। तो बोले कि अरे जो मेरी बात में आए हैं तो मैं ही बचाऊंगा। तो बोल के वो गए कि ठीक है मैं इसका कुछ व्यवस्था करता हूँ। फिर कहते, हम जिसका पूजा किए हैं वही हमको बचाएंगे। फिर वो जाए जाके गिरिराज के पास गए। फिर गिरिराज को अपने जो बाएं हाथ के छोटी उंगली से फिर उनको पूरा उठा दिए। तो उठाए, फिर उठा के फिर एक चट्टान के ऊपर खड़े हो गए, ताकि मतलब जिससे तो ग्राउंड से जो हाइट है वो बनी रहे। फिर वो जैसे वो उठाए और गिरिराज जी जो थे, जैसे ही भगवान ने उनका स्पर्श किया तो जैसे जैसी खूबसूरती, जैसी हरियाली, जैसे ही उनका सौंदर्य था वो बहुत हजार गुना भी बढ़ गया जैसे गिरिराज जी को भगवान ने धारण किया। तो वहां पर जो पेड़ थे, पुष्प जो वृक्ष थे, वहां से जो सारे जो पुष्प के जो वृक्ष थे वो सारे जो फूल थे वो नीचे गिर गिर गए। और ये फिर भगवान कृष्ण क्या करते हैं, सारे ब्रजवासियों को बुलाते हैं कि आप आइए। तो ब्रजवासियों के आने से पहले क्या है, जो भगवान जो गिरिराज जी को उठाए तो उनके नीचे का जो वातावरण थे पूरा कंप्लीट welcome के लिए, वो स्वागत के लिए प्रस्तुत कर दिए थे। फिर उसे ब्रजवासी सब आए वहां पे, अम, सब आके उनके जो गिरिराज जी के नीचे सब आश्रय लिए। तो बारिश तो बहुत होता रहा, फिर चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा। तो ऐसा जो है भगवान जो जो इंद्र जो ये कर रहे हैं, तो उसका एक ही बात हम यहाँ पे ये कर रहे हैं कि इंद्र जो थे, ये जो भगवान जी को सात साल हुआ था, फिर सात साल में ये जो हुआ, जब भगवान जो थे वो माता देवकी के गर्भ में जो आए थे, तो सारे देवता लोग वहां पे गर्भ स्तुति करने के लिए आए थे। सारे देवता, भगवान शिव भी आए थे, ब्रह्मा भी आए थे, ये जो सारे जो देवतागण, इंद्र, वरुण, वरुण देव, अग्निदेव, वायुदेव, सभी पवन देव, सभी वहां पे प्रस्तुत हुए थे भगवान के गर्भ स्तुति करने के लिए। वो भी गर्भ स्तुति का जो है वो अ, सेकंड चैप्टर में, दसवां अध्याय का जो सेकंड चैप्टर है उसमें ये सारे जो बताए गए हैं। गर्भ स्तुति जो है वहाँ 26 से तो 26 से इकतालीस श्लोक में जो जैसे ही वहां पे प्रस्तुत हो गए माता जी गर्भ देवकी गर्भ में जैसे भगवान आ गए थे, तो ये सारे देवता लोग वहां पे प्रकट हो गए थे भगवान की स्तुति करने लगे। गर्भ स्तुति बोलते हैं उनको। तो 26 से 41 तक, ट्वेंटी फोर से 41 तक वो बस स्तुतियां ही करने लगे वहां पे भगवान श्री कृष्ण पर। तो देखिए ये तो थोड़ा सा हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे कि देखिए ये जो उसमें इंद्रदेव भी थे, तो इंद्र जो थे वहां पे कितना सात साल हुआ है, कहाँ पे, मर्त्य में। तो स्वर्ग लोक में वो जो ड्यूरेशन है, सात साल का जो ड्यूरेशन है वो बहुत ही वहां पे बहुत कम है, मतलब सात मिनट भी नहीं हुआ होगा। तो ये जो गर्भ स्तुति जो करने आए थे, फिर ये जो गोवर्धन की लीला है उसमें भगवान को मर्त्य में सात साल हुआ था। लेकिन उस वजह से बोलते हैं ना कि जो पितृलोक में हम जो पिंडदान करते हैं एक साल जो में एक बार करते हैं, लेकिन वो पितृलोक में वो एक दिन होता है। हमारे एक साल होता है, पितृलोक में एक दिन होता है। तो इसलिए हम उनको हर रोज उनको हमको जो है खाना वो देते हैं, उनका जो पिंडदान करते हैं। लेकिन ठीक उसी तरह अगर स्वर्गलोक में जो ईयर का कैलकुलेशन अगर होगा तो वहां पे, यहाँ पे जो सात साल है वहां पे तो सात मिनट ही हुआ होगा शायद। तो वो सात मिनट के अंदर जो गर्भ स्तुति करने के लिए इंद्र वहां पे प्रस्तुत होते, वो क्या भूल गए? वो क्या उनको क्या वो जान नहीं पा रहे हैं कि यही स्वयं भगवान है? वो कृष्ण को नहीं जान पा रहे हैं, वो कहते छोटा बच्चा बोल रहे हैं। ठीक है, ये तो ये इसका जो है जो गर्भ स्तुति कैसे किए हैं, तो भगवान को कैसे कैसे वो ये किए हैं, तो थोड़ा सा एक श्लोक में मैं हम ये करूंगा जो कि मुख्य श्लोक है। तो नारद मुनि, सारे देवतागण, शिव जी, ब्रह्मा जी सब उनको स्तुति करें। सत्यव्रतं सत्य परं त्रिसत्यं सत्यस्य जोनिं निहितं च सत्ये सत्यस्य सत्यमृत सत्य नेत्रं सत्यात्मकं त्वं शरणं प्रपन्नम। मतलब हम आपके शरण में आ रहे हैं, तो आप ही सत्य हैं, आप ही अनादि हैं, आप ही सत्य संकल्प हैं, सत्य ही आपको जानने का उपाय है। सृष्टि के पहले, सृष्टि से पहले, प्रलय के बाद और संसार के जो जब चल रहा है स्थिति के समय में असत्य, प्रत्येक असत्य अवस्था में आप ही सत्य स्वरूप में विद्यमान हैं। भूमि, जल, तेज, वायु, आकाश, ये सारे जो पांच जो देख रहे हैं हम दृश्यमान सत्य, वो सत्य ही आप, आप ही सत्य हैं। फिर आप ही अंतर्यामी रूप में सबके हृदय में विराजमान हैं। आप ही दृश्यमान जगत के परमार्थ स्वरूप हैं। आप ही मधुर वाणी हैं, समदृष्टि प्रवर्तक हैं। आप तो साक्षात सत्य स्वरूप हैं। हम आपके शरण में आए। जो जिनके शरण में सारे देवतागण आए थे, इंद्र भी वहां पर उपस्थित थे, तो फिर वो कैसे भूल गए कि यही भगवान हैं जिनको मैंने सात मिनट पहले इनका स्तुति किया था।
तो ये भगवान की लीला ही है कि भगवान जैसे मत स्मृति ज्ञान अपहरण वो ये लीला जो करना चाहते हैं, तो जो भी वो लीला करना चाहते हैं वो अपने भक्तों के द्वारा ही करना चाहते हैं। तो ऐसे अनुगत है जो भी भक्त है उनके द्वारा, तो उन शायद फिर उद्देश्य ये भी है और उद्देश्य ये भी है कि जो इंद्र थे उनको बहुत गर्व हो गया था। जो भगवान है जो गर्व को कभी भी बर्दाश्त नहीं करते, चाहे वो भक्त हो अभक्त हो। अगर भक्तों का तो पर्सनली केयर लेते हैं कि अगर मेरा भक्त जो है इसका ये भाव जो है वो आ रहा है तो मैं इसको तुरंत नष्ट कर दूं, नहीं तो ये इसके आध्यात्मिक उन्नति के लिए बहुत ही खराब है। तो इसलिए भक्तों को वो जो गर्व में जो आ जाता है तो गर्व नष्ट कर देते हैं। तो इसे गर्व नष्ट भी ये पैरेलली जो लीला है, तो वो जैसे उनको भुला देते हैं, फिर उनका जो गर्व है उनको नष्ट के, की जो लीला है ये जो है गोवर्धन धारण लीला जो है हम श्रवण कर रहे हैं। तो तो वो जो गर्भ स्तुति किए थे, फिर ये जो भूल गए, फिर ये जो समर्थक को भेज के फिर जो प्रलय का जो भी वायु है उसको भेज के ये सब वहां पे कर रहे हैं। तो फिर वो लोग जो समर्थक जो थे तो उनको जाके कृष्ण इंद्रदेव को बताते हैं, अरे कुछ तो वहां पे यह है कि हमको, मैं जितना मतलब मुझ में जितना शक्ति है, मैं अगर वहां पे अभी शुरू किया हूँ लेकिन वहां पे कुछ हो नहीं रहा है, मतलब उनका कोई भी एक तिनका भी उनका प्रॉब्लम नहीं हुआ है अभी तक। तो फिर बोले कि वहां पे मुझको पता है, मुझको स्मरण है, वहां पर एक तृणावर्त एक शक्तिशाली जो दैत्य था जो कंस ने भेजा था, वो हमारी मेरे तरह ही पूरा पावरफुल था, वो तो स्वर्ग को भी हिला देता था, इसके कितना शक्ति था। तो उनको ये जब ये जो बालक के बारे में बोल रहे हैं, ये वो तब छोटा था, बहुत डेढ़ दो साल का था, तभी उसने उनको वो तृणावर्त को गले को पकड़ के उसका वो वध कर दिया था। तो वो भी वो तो छोटा था, अभी तो वो सात साल का बहुत बड़ा हो गया है, तो कुछ तो इसमें है प्रॉब्लम। तो इंद्र बोलते हैं नहीं नहीं तुम जाओ, कुछ नहीं होगा, मेरा मैं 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 भी पीछे पीछे आ रहा हूँ ऐरावत को लेके, और जो वज्र लेके मैं आ रहा हूँ। फिर आके फिर एक दिन, दो दिन, तीन दिन ऐसा तो घमासान जो है बारिश तूफान चल रहा, तेज तूफान चल रहा। फिर भगवान जो है अपने बाएं हाथ के छोटी उंगली से गोवर्धन को धारण किए हुए हैं। तो सारे जो एक भी ये बात भी ध्यान में सबका आएगा कि अच्छा जो बारिश जो बाहर गोवर्धन के ऊपर तो हो रहा था, फिर बारिश बाहर जो बारिश है तो उसके छींटे लगेंगे, उसका जो पानी का प्रवाह है वो अंदर भी आ जाएगा। गोवर्धन का जितना आकार है उनके नीचे जो है बाहर से जो बारिश होता है वो पानी भी अंदर आ जाएगा, तो उससे भी ब्रजवासी प्रभावित भी हो सकते थे। नहीं, वो क्या हुआ, जो अनंत शेष थे वो अपना जो अ, एक दीवार जैसा वहां पे बना दिए, तो वो अंदर का बाहर का जो पानी है, जो हवा है, जो कुछ भी अंदर उसका प्रभाव नहीं रहा। तो जो गोवर्धन पर्वत के ऊपर जो पेड़ थे, जो पशु पक्षियां जो भी थे, तो उनका कुछ भी नहीं हो रहा था, मतलब एक तिनका भी उनका इधर उधर का नहीं हो रहा था, वो जो तेज तूफान बारिश हो रहा था। तो इसको देखकर इंद्र बहुत ही ज्यादा क्रोध में आ रहे थे, अरे मैं इतना ये सब कर रही, प्रलय का ये हो रहा है, इनके ऊपर कुछ भी नहीं हो रहा है। फिर वो आकर वो देखे दो तीन दिन चार दिन के बाद, फिर वो आके वो अपना ब्रज से गोवर्धन के ऊपर प्रहार कर रहे हैं। फिर वज्र का भी कुछ इफेक्ट नहीं हो रहा है। ऐसा करते गए करते गए करते गए, वो करते रहे। फिर अंदर की जो लीला है वो कैसा चल रहा है कि जो श्री कृष्ण है वो अपने छोटी उंगली से पकड़े रखे हैं, तो सारे जो ब्रजवासी है वो थोड़ा सा पहले से तो भय से आए थे, फिर देखे कि वो उनका जो प्रभाव है, जो बाहर का जो ये है, उनका कुछ हो नहीं रहा है। फिर ऐसा काला घना जो बादल था, सूरज का तो कहीं पता ही नहीं था, सूरज तो दिख ही नहीं रहे थे, तो पूरा काला अंधेरा था। लेकिन वो जो गोवर्धन जो धारण किए थे, उनका नीचे का जो वातावरण था, नीचे का जो आलोक की जो व्यवस्था थी, भगवान जो कौस्तुभ मणि पहनते थे ना, तो उससे पूरा जो ये उसका जो ब्रज गोवर्धन पर्वत का नीचे का जो एरिया था पूरा आलोकित था, मतलब वहां पे अंधेरा का नामो निशान नहीं था, पूरा शीतल आलोक वहां पे था। और जो वातावरण था वो बहुत ही मतलब आमोद प्रमोद जैसा हो गया था, उसके अंदर का जो है बहुत ही अच्छा था। फिर अ, जो ब्रजवासी थे, तो जसोदा माँ क्या कर रही थी, जसोदा माँ सभी तो भगवान को दर्शन कर रहे हैं तभी, तो जसोदा माँ जो है वो तो ममता का स्वरूप है, तो माँ का हृदय एक अलग तरह से होता है, वो सब एक तरह से सोचेंगे, लेकिन माँ अलग तरह से सोचती है। माँ बोलती है अरे मेरा लड़का जो है इतना दो तीन दिन चार दिन हो गया कुछ खाया नहीं पिया नहीं, एक ही हाथ से पकड़े रखा है, कितना उसको दर्द होता होगा। फिर जाके वो आ, कुछ खाया नहीं, उनका मन बहुत दुखी होता है। फिर जो जो उनके सखागण थे, तो सखागण जो है उन साख्य भाव जो है, सखागण जो है उनका जो भगवान के साथ जो आदान प्रदान है वाक्य का, जो भाव का आदान प्रदान करते हैं, तो वो भी अलग अलौकिक तरह से होता है। तो सखागण सब उनके पास चले गए, बोले अरे ये कान्हा ऐसा पकड़ा है उसको, कैसे वो पकड़ा है, हम जो खाते हैं यही खाता है, हम उसके खाना छीन के खा जाते हैं, वो हमारा खाना छीन के खा जाते हैं, फिर वो कैसे इसको पकड़ के रखा है। तो नहीं तो उसको बहुत दर्द होता है, उसके हाथ का थोड़ा मतलब ये मालिश कर देते हैं, तो ऐसा हाथ को दबा रहे हैं, उसको ये कर रहे हैं। फिर मधुमंगल जो है उनका एक सखा है, तो बोल रहा है नहीं नहीं, अरे ये जो शक्ति है ना, ये जो शक्ति है, ये जो मैं ब्राह्मण हूँ ना, तो ब्राह्मण मेरा जो तेज है, ब्राह्मण का तेज, उसी तेज से ये पकड़े रखा है, तो इसका जो शक्ति मिल रहा है ना वो उसी तेज से ही शक्ति है। तब भगवान कृष्ण बोलते हैं क्या तो अ, ठीक है तेज तो है, तो मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, तो मैं थोड़ा सा छोड़ दूं क्या? तो, तो नहीं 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 नहीं, नहीं पकड़े रखो। जैसे ही थोड़ा सा छोड़ मतलब ढीला किए तो ऐसा पूरा गोवर्धन हिलने लगा। तो फिर जसोदा माँ बोलती है अरे मेरे लाल को तो बहुत परेशानी हो रहा होगा, बहुत दर्द होता होगा। फिर माँ जी बोलती है तो भगवान श्री कृष्ण बोलते नहीं नहीं मुझे कुछ दर्द नहीं होता है। वो जो तो भगवान उसको कैसे उठाए हैं, जैसे मशरूम होता है ना, तो उसको उठाने में उसको आप पकड़े हैं कि नहीं पकड़े हैं पता नहीं चलेगा कुछ देर बाद, कि इतना वो हल्का है, इतना सॉफ्ट है, इतना कोमल है। तो ऐसे ही भगवान को तो वैसा ही गोवर्धन जो है वो वैसे ही उठाए। तो भगवान श्री कृष्ण बोले नहीं नहीं मैं तो मुझे कोई दर्द नहीं होता है, ऐसे ही वो तो ऐसे ही पकड़ा हूँ। तो बोले नहीं नहीं कैसे दर्द नहीं होता, एक ही उंगली में पकड़े रख। बोले माँ देखो, फिर वो छोड़ के दिखाए, मतलब वो माँ ही देख पा रही है और कोई नहीं देख पा रहा है। फिर देखो वो तो अपने जोगमाया शक्ति से भगवान उनको उठा के रखे हैं। तो, तो बोले अच्छा तो उठा के रखो, भगवान बोल रहे हैं तो किसको बताना नहीं कि ये ऐसे उठा है। तो फिर, फिर से उंगली लगाते हैं, फिर ये सब चल रहा है। फिर ब्रजवासी जो है, तो यहाँ पर और एक तत्व है कि जो जैसे जो ब्रजवासी है वो भगवान का दर्शन कर रहे हैं। तो ब्रजवासी तो है, कोई कहाँ रहता था, कोई नंदगांव में, कोई बरसाने में, कोई रावल में, कोई गोकुल में, ऐसा ऐसा जगह में सब रहते थे। लेकिन तब जो बारिश हो रहा था, तब जो सारे जो ब्रजवासी थे वो गोवर्धन पर्वत के नीचे में आ गए थे। तो सारे भगवान को तो कभी-कभी दर्शन कर पाते, जैसे गोचारण के लिए जाते हैं, गोचारण के लिए आते हैं तभी दर्शन करते हैं, लेकिन सखाएं तो सभी दर्शन करते हैं। लेकिन जो ये सबके मन में जो भगवान का दर्शन करने की जो अभिलाषा थी, तो इसको भी ये गोवर्धन लीला में भगवान उसको पूरी कर रहे हैं कि सारे जो ब्रजवासी थे उनका जो दर्शन का जो उत्कंठा था, जो प्यास था, तो वो इसी लीला में उसको वो पूर्ण कर रहे हैं। कैसे दो, कुछ तो काम नहीं है, तो ऐसे ही सब खड़े होके भगवान को दर्शन कर रहे हैं, तो उनके जो सौंदर्य है उसको निखा निहार रहे हैं, तो उसमें आनंद मिल रहा है उनको। तो और एक बात है, जैसे भगवान गोवर्धन को धारण किए हैं तो कुछ ब्रजवासी तो उनके पीछे भी होंगे ना, तो वो तो भगवान का मुख मंडल को दर्शन नहीं कर पा रहे। ऐसा नहीं था, जैसे हमारे पुरी में जो नील चक्र है, तो उनको आप जहां पे भी देखेंगे ऐसा बताया जाता है कि आप उनके आपकी तरफ ही वो दिखेंगे। ऐसा है कि नील चक्र का दर्शन भगवान जगन्नाथ के दर्शन के समान फल मिलता है, उनको दर्शन करना जो है भगवान जगन्नाथ जी को दर्शन करना। ठीक उसी तरह जो, जो, जो श्री कृष्ण जो गोवर्धन को धारण किए थे, तो जो, जो आगे था, जो पीछे था, जो साइड में था, जो बाएं में था, जो दाएं में था, तो सभी भगवान का मुखमंडल ही दर्शन कर रहे थे। ये भगवान की अलौकिकता है, दिव्यता है कि वो ऐसे सब जो जैसे भगवान को दर्शन करना चाहते थे, तो सभी भगवान का दर्शन कर रहे हैं मुखमंडल का जो सम्मुख भाग का सभी ऐसे भगवान का सम्मुख और पीछे भाग का कोई अंतर नहीं है। भगवान तो स, स, सारे तरह से समान है, सुंदर है, अलौकिक है। तो सब सारे भगवान का मुखमंडल का जो मुख पोर्शन का सभी दर्शन कर रहे हैं।
तो ये हो गया भगवान जी जो है उनका जो इच्छा था वो पूर्ति किए, वो सब जो दर्शन करना चाहते थे जी भर के भगवान का जो दर्शन अमृत है उनको पीना चाहते थे, तो वही भगवान उनको पूर्ण किए। फिर ऐसे करते करते फिर सात दिन सात रात हो गया। तो इंद्र जो है जो वज्र ये जितना भी उनका जो भगवान से जो सारी शक्तियां उनको प्राप्त हुई थी वो सारे शक्तियां वो प्रयोग कर चुके थे। कर करके कर करके फिर उनको परेशान हो गए थे। फिर उनको मतलब शक्तियां सभी खत्म हो गई उनकी। तभी तो वो बोले कि नहीं नहीं कुछ तो ये मुझसे बड़ी शक्ति कुछ है इनमें। तभी उनका रियलाइजेशन आता है कि नहीं नहीं मुझसे कुछ बड़ी शक्ति इसमें प्रभाव में है। तो मुझसे बड़ी शक्ति कौन है? तो मुझसे जिन जिनसे मैं शक्तियां लेता हूँ वही होंगे जिनका गर्व स्तुति मैं करके आया था सात मिनट पहले। तो कैसे मैं वो भूल गया। तो अपनी जो गलती है, अपना जो बड़ा जो पश्चाताप उनको हुआ कि मैंने इतना बड़ा पाप किया, जो जिनसे मुझे शक्तियां मिलती हैं, जो स्वयं भगवान हैं, जी जो मेरे प्रभु हैं, परम आराध्य भगवान हैं, तो उनकी चरण में मैंने बहुत बड़ा अपराध कर लिया, इनके बिना और कोई नहीं हो सकता। फिर उनको पछतावा हुआ, फिर आ, वो माफी मांगने के लिए अपने मन में प्रस्तुत हो रहे हैं। फिर इधर क्या हुआ, जो सात दिन सात रात तक जो प्रलय का जो ये था, तो कुछ भी नहीं हुआ वहां पे, कोई ब्रजवासी कोई पत एक तिनका भी नहीं हिला वहां पे। तो सारे जो है जैसे थे वैसे ही थे। तो ये सिर्फ इंद्र को ये ये होता कि मैंने उनको परेशान किया, जो सारे ब्रजवासी थे, जो भगवान के भक्तगण थे, जो निजजन थे, परिजन थे, उनको मैं परेशानी में डाला। तो भगवान आए, इतना परिश्रम किए, ये किए, वो गोवर्धन जी को धारण किया, बहुत ही मतलब उनको पछतावा हो रहा था। तो इधर क्या होता, भगवान का तो अलग लीला चल रहा है, वो भी अलग लीला चल रहा है, ये भी अलग लीला चल रहा है। तो सारे जो ब्रजवासी जो थे वो सोचते अरे ये तो जो कान्हा है इतने देर तक वो पकड़े रखा है, चलो हम उसको थोड़ा हेल्प करते हैं करके अपने जो लाठी है उनको वो गोवर्धन जी के नीचे लगाते हैं सपोर्ट के लिए। तो भगवान को बोलते अरे तू तो इतना छोटा लड़का है, कितनी देर तक पकड़ेगा, हम लोग थोड़ा थोड़ा सपोर्ट करते हैं। बोले ठीक है आप ही लोग सपोर्ट करिए, मैं थोड़ा रिलैक्स करता हूँ। जैसे ही वो थोड़ा सा उंगली को ये किए तो गोवर्धन पूरा हिलने लगा। तो फिर वो सारे जो लकड़ी थे उनका सारे टूट गए। तो वो समझ लिए कि नहीं नहीं ये सिर्फ कृष्ण ही उनको आ, ये कर रहे हैं, हमारा कोई शक्ति नहीं है। जो हम भगवान के शरण में आए हैं तो भगवान ही हमको रक्षा करेंगे हमें, और उसमें भगवान के ऊपर ही संपूर्ण निर्भरता, भरोसा और आस्था बनाए रखनी है। तो भगवान ही जो है हमको जो बोले हैं, जो सुरक्षा के लिए, वो अपना जो वचन है वो निभा रहे हैं। फिर ये सब जो है जैसे ही खत्म हो जाता है तो भगवान है गोवर्धन जी को फिर सभी जो ब्रजवासी थे फिर वो बाहर जाते हैं, फिर भगवान है वो गोवर्धन जी को जहाँ पे थे वहीं पे फिर उनको पुनः स्थापित कर देते हैं। फिर जो आते हैं तो सारे जो ब्रजवासी थे वो कृष्ण को अल, मतलब भगवान के प्रेम में, भगवान के प्रति जो अनुगत्य है, भगवान के प्रति जो आभार है वो प्रकट करने प्रकट करने के लिए सब आ जाते हैं। जसोदा माँ तो उनको गोद में उठा लेती हैं, उनको सारे जो नंद बाबा हैं सभी उनको प्यार कर रहे हैं, सभी जो ब्रजवासी हैं, जो गोपियां हैं, तो सभी उनको प्रेम कर रहे हैं, सभी उनको गले लगा रहे हैं, सभी उनको जैसे माता जसोदा थे उनको मुहुश्चुंबितं बिंब रक्ताधरंग में, तो उनको बार बार उनके मुखमंडल को चुंबन कर रही हैं। तो ऐसे ही छोटे जो कान्हा थे सात साल के, सभी उनको प्यार कर रहे हैं। उनको ब्रजवासी जो है, तुम तुमने हमको ये महाविपद से बचा लिया, इंद्र के प्रकोप से आपने हमको रक्षा कर लिया। तो सभी खुशी से नाचते गाते हैं। फिर भगवान जो फिर से जो क्या है, भगवान उनको आ, फिर सब जो सारे जो ब्रजवासी थे तो उनको वो अपने अपने जो घरों में जाते हैं। फिर जसोदा माँ जो है देखिए उनको तो जो माँ होती है ना तो उनको पता होता है कि मेरा बच्चा तो सात दिन सात रात तक कुछ भी खाया नहीं, फिर देखो इतना परिश्रम कर रहा है, एक हाथ उठा के रखा है, कितना परिश्रम। तो बोले कि सारे ब्रजवासी भी इसको अनुभव किए, तो वो क्या बोले ठीक है हम कहा तुमने तो सात दिन तक कुछ नहीं खाया, सात रात तक कुछ नहीं खाया, इसलिए हम एक भगवान जो एक दिन में भोग लगा तो आठ प्रकार से आठ प्रहर में मतलब ये आठ प्रकार के व्यंजन उनको भोग लगाते हैं। तो फिर ठीक है तुमने सात दिन तक नहीं खाया ना, तो स, स, आठ गुना सात यानी कि छप्पन। तो उसी दिन से वो भगवान जी को छप्पन भोग वो अर्पण करते हैं कि आपने सात दिन तक कुछ नहीं खाया, इसलिए अभी ये जो छप्पन भोग है सभी जाके घरों में जाके उसको भोग प्रस्तुत करते हैं, तो छप्पन भोग भगवान को अर्पण करते। उसी दिन से ये जो प्रथा है जो हमने सुना था कि उसी दिन से छप्पन भोग का प्रथा जो है भगवान को लगता है, पचपन नहीं कि सत्तावन नहीं, छप्पन भोग उसी गोवर्धन लीला से ही उसका जो है प्रारंभ होता है। फिर फिर बारी हुआ किसका ना, इंद्रदेव जो थे अपने बहुत ही पछतावे की आग में, वो पश्चाताप की आग में जल रहे थे, तो उनका जो गर्व था वो तो चकनाचूर हो गया था। भगवान कुछ नहीं किए, भगवान उनको डायरेक्टली कुछ नहीं किए, अपने आप ही वो बारिश किए, ये किए, वज्र किए, फिर आघात किए, फिर अपने आप ही वो समझ गए। जो बुद्धिमान है, जो भगवान का भक्त है, वो हमेशा भगवान के एंगल से ही सोचेंगे कि शायद मैं कुछ गलत तो नहीं किया, शायद मेरे से कोई गलती तो नहीं हुई, भगवान मेरे इस कार्य से प्रसन्न है कि अप्रसन्न है। तो ऐसा वो एंगल से वो अपने जो कार्य को है वो मापता है, सोचता है, फिर वो उनको अपने आप को परीक्षा करता है। फिर वैसे ही इंद्रदेव जो थे तो वो तो स्वर्ग के राजा थे, तो उनको ये पछतावा हो गया, उनको पता चल गया ये कोई और कोई नहीं भगवान कृष्ण हैं जिनका मैंने गौरव स्तुति करने के लिए गया था, और वही हमारी कृपा से ही, हमको कृपा करने के लिए ही इस धरती पर प्रकट हुए हैं। हमारे जो क्षीर सागर में जाके हमने जो स्तुति किया था, तो उसके बाद गर्भ स्तुति किया था, फिर वही प्रकट हुए, फिर मैं उन्हीं को नहीं जान पा रहा हूँ, मतलब गर्व में मैं अंधा हो गया, उन्हीं की शक्तियां उन्हीं के ऊपर अप्लाई कर रहा हूँ। फिर और कैसे जाएं भगवान के पास, कैसे जाएं, तो उनका बहुत पछतावा रहता है कि भगवान तो है, नमो ब्रह्मण्य देवाय गो ब्राह्मण हिताय च, तो उनको मतलब गाय को भगवान बहुत प्रेम करते हैं। तो ठीक है, वो क्या किया, पहले क्या सुरभि गाय को लेकर आए, फिर गाय को आगे आगे गए, फिर ये जो है अब इंद्रदेव उनके पीछे गए। तो गाय सुरभि गाय जो जाके भगवान श्री कृष्ण के पास जो जाती है तो भगवान उनको देख के प्रसन्न हो गए, बोले कि क्या है, तो बोले ये, ये जो हमारे इंद्र हैं तो वो बहुत पछता रहे हैं, उनके बहुत बड़ी गलती हो गई और आपके चरण में अपराध किए हैं, तो वो क्षमा याचना के लिए आना चाहते, वो आ नहीं पा रहे हैं, उनका संकोच लग रहा है, तो इसलिए वो अ, मतलब मेरे पीछे पीछे वो आ रहे हैं। फिर जाके वो भगवान से क्षमा प्रार्थना किए, तो भगवान भी उनको जो अपने जो भक्तगण हैं, जो देवतागण हैं, तो वो उन्हीं की स- शरण में सभी हैं, तो उन्हीं को कृपा करने के लिए भगवान प्रकट होते हैं, तो भक्तगण को उद्धार करने के लिए तो फिर वो उनको क्षमा कर देते हैं। फिर वो बोले कि आपका जो गर्व था इसको वो आ, मेरा वो तो खुद ही बोल रहे हैं कि मेरा जो गर्व है वो नष्ट हो गया, मैं अब से आ, जो है आपके निर्देश अनुसार ही आपके शरणागत में रह के अनुगत में रह कर ही मैं जो अपना जो कार्य है, मुझे आपने जो कार्य सौंपा है मैं वो निर्वाह करूंगा। फिर ये जो लीला है ये गोवर्धन के एक स्थान पर हुआ है जो आज भी है। तो आप जाएंगे गोवर्धन का परिक्रमा लगाएंगे तो वहां पर एक है इंद्रदेव का जो आकर जो क्षमा मांगे, क्षमा स्थली, वहां पे एक मंदिर बना हुआ है, तो वहां पर सभी स्टैचू ऐसे बने हुए हैं, तो इंद्रदेव आके भगवान से क्षमा याचना कर रहे हैं। तो आप गोवर्धन परिक्रमा लगाएं तो ये स्थान भी है, आप दर्शन कर सकते हैं। तो ऐसे ही जो गोवर्धन धारण लीला है, तो गोवर्धन क्या है, गो जो है गाय है, जो गाय को आनंद देता है, आनंद बुद्धि वर्धन करता है। जैसे गाय वहां पे जाकर अपना घास खाते हैं, अपना पेट भरते हैं तो संतुष्ट हो जाते हैं। तो उसी तरह से गो माने सेंसेस है, जो कि भगवान के सेंसेस को, जैसे भगवान जो गोवर्धन के गोवर्धन के भगवान इतने लीलाएं किए हैं, उनके ऊपर वो गाय को लेकर चराते हैं, उनके ऊपर सारे बहुत सारे पर ये ऊपर उनका चरण चिन्ह है। तो जो गिरिराज जी तो जो हैं वो इस मतलब भगवान के जो सेंसेस है उनको आनंद प्रदान करते हैं, वहां पे खेले हैं, खुश हुए हैं, संतुष्ट हुए हैं, तो इसलिए वो उस तरह से भी गोवर्धन है जो भगवान के सेंसेस को आनंद प्रदान करते हैं। और एक बात जो है कि जब जब वो भगवान जो गोवर्धन जी को धारण किए थे तो उस, आ, उसके अंदर वो क्या किए थे, जो सारे जो बाहर जो बारिश ये सब जो भयभीत थे, तो वो क्या किए, बांसुरी उसमें एक हाथ से गोवर्धन पकड़े, दूसरे हाथ से वो बांसुरी बजाए। तो बांसुरी जो बजाए तो उसका जो परिवेश था इतना आनंद मोहक, मनमोहक, प्रमोद मोहक हो गया कि सभी उसे खुश हो गए थे। तभी तो मधुमंगल बोलते, अरे रे रे कान्हा, तू एक काम कर, ये जो बांसुरी है ना तू मत बजा। कहते क्यों? बोले थे क्यों? क्योंकि तू जो बांसुरी बजाता है ना तो जो जो वस्तु है, जो जीव है, जो जिसका स्वभाव है उसका विपरीत वो करने लगता है। जैसे जमुना जी हैं तो वो बह रही हैं, उनका स्वभाव है कि बहना, लेकिन वो जो जम तू जो बंसी बजाते हैं जमुना जी अ, रुक जाती हैं, बह बहना बंद हो जाता है, वो रुक जाते हैं। फिर जो जो स्थिर है वो बहने लगता है, वो गतिशील हो जाता है। जो स्वभाव है उसका विपरीत वो काम करते हैं। तू क्योंकि अगर तू अभी जैसे तू बांसुरी बजाते तो पत्थर है वो पिघलने लगते हैं, जो पानी है वो स्थिर हो जाता है। तो स्वभाव के विपरीत वो सारे जो लीला है वो हो जाते हैं। तो तू अभी बांसुरी बजाएगा तो ये गोवर्धन जो है वो स्थिर है, वो अगर फिर ढेर से जो पिघलने लगेगा फिर हम हम उनके सब नीचे आ जाएंगे। तो बोले कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा। तो मैं तो जो बांसुरी बजाते हैं सबको आनंद प्रदान के लिए, जो गाय उसके नीचे थे, जो गोवंश थे, जो सारे ब्रजवासी गण थे, सभी आनंद उसमें आनंद मतलब उनका अनुभव कर रहे थे। तो ऐसे ही तो भगवान ने जो गोवर्धन धारण किया और ब्रजवासियों के साथ लीला किया, इंद्र का गर्भ नष्ट किया, भगवान ब्रज के जो वासी थे उनका जो इच्छा था भगवान को दर्शन के लिए संपूर्ण उनको तुष्टि दिया। फिर गिरिराज का जो भगवान गिरिराज के जो प्रकट हो रहे हैं तो उनका जो भक्तगण है तो उनको उनका सेवा करने का अवसर दिया, अन्नकूट महोत्सव किया। फिर परिक्रमा जो लगाए हैं, जो भी परिक्रमा लगाएंगे उनको गिरिराज उनके ऊपर प्रसन्न होंगे तो उनके ऊपर कृपा करेंगे, उनका आध्यात्मिक उन्नति होगा। ये सारे जो लीलाएं हैं जो ब्रज में ये सब जो कर रहे हैं, तो ये गोवर्धन लीला उसमें बहुत ही प्रमुख है, भगवान का प्रिय है, स्वयं भगवान है। तो हम आ, सभी भक्तगण जो श्रद्धा पूर्वक ये जो भगवान का ये वाणी को, ये जो गोवर्धन लीला को हम श्रवण कर रहे हैं, तो भगवान गोवर्धन के चरणों में हम कोटि दंडवत प्रणाम करते हैं और उनकी कृपा भिक्षा करते हैं और सारे वैष्णवों के चरण में कृपा भिक्षा करते हैं। और।